नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों केशे हैं आप शबी उम्मिद करते हैं कि भगवार भोले नात के शिरबाशी आप शबी बहुत यच्छे होगे दोस्तों आप शुपी को बता दें कि अब आपकी जीवनकाल में भगवान बनकर आ रहे हैं यह तीन बड़े देवता जिया दोस्तों और आने वाले दस दिनों के अंदर यानि कि दोस्तों आने वाला जो 10 दिनों का श्यू में होगा इन दिनों में आपको कड़ोरों का शंपती हाथ लगने वाले हैं जियां दोस्तों ये श्यू में आपका घर परिवार खुशियों में जूमने वाला है आपके गरहों के सित्य केशी होने वाली है आपके जुनकाल में आने वाले 10 दिनों के अंदर कौन कोशी बड़े परिवर्दन होने वाले है दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको शंपुन विस्ताशी बताने वाले है तो दुस्नों आज का यह video आप शिबी के लिए बहुत ही ज्यादा महत्पुन और बहुत ही ज़्यादा खाश होने वाले हैं आपके आनेकर दस दिनों के लिए और आपके आने वाले भईषक के लिए भी कि दोस्वों अगर आप राज्टे पर पहला कदम शही चल गए तो दोस्वों आने वाला दुश्रा कदम भी आपके लिए शही होगा और दोस्वों अगर आप पहला ही कदम गलत चल दिये तो दोस्वों आने वाला जो भी इश्रे में होगा दोस्तों उनमें तो आपको उकश्ट देखने को ही मिलेगा क्योंकि आपने कदम गलत उठा लिए है जी दोस्तों इशली आने वाली 10 दिनों के अंदर आपको जो भी शंकेत मिलने वाले हैं जो तीन बड़े देवताव शिबी के घर आने वाले हैं दोस्तों शारी बातें आजके इस वीडियो में हम बहुत इवी स्तार शिब बताने वाले हैं तो दोस्तों बश्रा आपका दाईत और करता भी इतना ही है कि वीडियो को दोस्तों शुरू से लेकर अंतर तक बिल्कुल ही ध्याश दिखिएगा जी हां दोस्तों आप शुबी को बिदा दे कि दोस्तों यह शुमें आपके घ्रहों में आपके राशी में बहुत यह अच्छे शुबीयों कडिर्मान होने वाले ही जी हैं दोस्तों जिनके कारण आने वाले 10 दिनों तक आप शुबी को अपने जुनकाल में महंगे और शबशे बड़ा शंपती आपका हाथ लगने वाला है जी दोस्तों अगर आप चाहेंगी तो दोस्तों आपका जिवन देखते ही देखते बदल जाएगा पर दोस्तों अगर आप नहीं चाहेंगे आप वीडियो को उगनाओर कर देंगे तो दोस्वों आप जिवन फर पहस दाने वाले हैं जिए दोस्वों इसलिए आज की वीडियो में हम आपको जो भी मैतून बात बताने वाले हैं दोस्वों ने बिल्कुल यह आप ध्यान लगा कर शुनिएगा दोस्वों आप शुभी की जानकारी के लिए बता दें कि याश्य में आपके गरहों में दुरलब राजियों की निर्मान हो रहे हैं दुरलब राजियों का निर्मान हो रहे हैं जे दोस्वों याश्य में शूरी जो है आपकी राशिषे पांचवी भाव में हैं और चद्रमा आपकी राशिष ये शुरात्मी भाव में है यानि कि दोसों लाब के बड़े-बड़े ही मौके आप शिवी को प्राप्त होने वाले हैं गरों के स्थिती बहुती परवल है जिया दोस्तों दोस्तों यश्मी आपके कुंडली में जो योग कनिर्मान है दोस्तों वह तीन बड़े देवता कौन कौन शुरे हैं दोस्तों आप शिवी को बिता दें कि पहला है भगवान शुनी देव के शबशे परयम शुवियोग शर्शियोग का निर्मान होने वाले हैं जिनके कारण दोस्तों आप शिवी को पिछले श्मी के बहुत शारेश्य कारियों क अफ़ल मिलने वाले ही जिनका दोस्तों आप बेशबरी से इंतजार कर रहे थे जी है दोस्तों आप शुब गुवदादे की भगवान शनिदेप के शिर्वासरी यश्मी आपको हर कारियों में शुबलता की प्राप्य होगी और बहुती महत्पुन कुशकबरी आप शुब को अगर दोस्तों अप इनका फाइदा उठाएंगे तो दोस्तों हमा आप शुबलता दी कि आप जिवनकाल में उन उचायों को छूलेंगे जिनका दोस्वों आपने कभी शपने में भी नहीं शोचा था जिनका आपने कभी कलपना भी नहीं किये थे जिनका दोस्वों और अगर आप किशी के वहकाव में आकर इस जिवन को आप इस शमय को आप छोड़ देंगे, इग्नॉर कर देंगे या फिर इस वीडियो को ही आप अंतर तक नहीं दिखेंगे तो दोस्वों आप जीवन भर पहस्ताने वाले ही इसका कोई दो राय नहीं है कि दोस्वों भगवान जब भी किशी व्यक्ति को मुखा देता है तो दोस्वों उनकी जुनकाल की शारे कर्मों को देख कर ही उनको मुखा देता है और जब व्यक्ति उनके उतने शारे कर्मों के बाद उस मुखे को गवा देता है तो दोस्वों उनकी जुनकाल में शमश्याय आना तो तय है इसलिए दोस्तों हम आप शिवे को बिता दे कि आने वाले शिवे में आप शिवे के जुनकाल में कौन कौनशी बातों का आपको ध्यान अगना है ताकि यह देवी देपत्ता आप शिये रूश्ट ना हो और कौन कौनशी आपके यश्मे विशेज उपाय करना चाहिए ताकि दोस्तों आपके आने वाल अश्मे बहुत ही लावकारी हो तो इनके भी बारे में हम आपको विस्तार से बताने वाले हैं तो दोस्तों वीडियो को अंत तक बिल्कुल ही ध्यान से बने रहेगा जिये दोस्तों फिर शेम आपको ब भगवान भोले नात का भी यश्मे आपकी जुनकाल में होने वाले हैं यानि कि दोस्तों भगवान भोले नात का भी जो राजयोग है वो दोस्तों शिव नाम का शिव योग आप शिव की जुनकाल में फ्रारम होने वाले हैं और आने वाले दस दिनों तक इनका आपको शु आपके कुड़ियों में बहुती बहतर इस्तिति में है जिनसे दोस्तों आपको धन्से जुड़ी सभी शेत्रों में आपको लाग मिलने वाली है काफी धन्लाब आपको मिलने वाले इसे दोस्तों आपका भाग दूगुने तेज़े से बढ़ने वाली है जिए दोस हुम आप श्रीवी को उद्हादी कि आने वाले 10 दिनों के अंदर आप श्रीवी खो अपने भागे का इतना बड़ा लाब मिलेगा इतना बड़ा भागे की शंपत्ति आपके हात लगने वाली है वे दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले दोस्तों जो भी भगवान भोलेनात माता लक्ष्मी और भगवान शुनदेप के सच्चे पिर भगते हैं दोस्तों कमेंड बक्ष्में सच्चे मंसे जै माता दी, जै भोलेनात और जै शुनदेप ज़रूर लिखेगा और वीडियो को एक प्यारा राश्य लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजीगा दोस्तों वगवान भुलियात मादा लक्ष्मी और वगवान शुनदेव का हश्य मिश्रपाद आप्षवी के जिए उनकाल में आप्षवी को प्राप्त होगा जी हाँ दोसों तो ऐदोसों बात करते हैं पूरे ही विस्थार्शी दोसों हम आप शुगवधा दि याष्मय जो गरहों की सिती बन रही है जो दोसों याष्मय शूरी और चैतलों का प्रिवर्तन है दोस्तों बहुत ये अच्छा है और 12 राश्यों में शे शब से ज़्यदा परवाव आपकी राश्य पर पढ़ने वाले हैं इसलिए दोस्तों आन्याले 10 दिनों का शमय आपशिवी के लिए शब से ज़्यदा महत्पून है इसलिए दोस्तों येश में आपको बहुती खाश कदम उठाना होगा जिया दोस्तों येश में जो राश्य का परिवर्तन है वे आपके लिए खुशकब्रियों का शमभूना ये लिकर आ रही है येश में आपके भागी का शबशी बड़ा धन आपशिवी को मिलने वाला है जितों समय आपके लिए बहुती दुरलब है बश्य आपको इन्हें शमालना होगा आईवे मुक्य को अपने हाथ में पकरना होगा इसलिए दोस्तों इस वीडियो को आप ध्याश दिखिएगा दोस्तों आप शबशी को बता दें कि आप जो भी कारी करने वाले हैं कारशित्र में जो भी पिछले शमेश आपके कारी रुके थे दोस्तों ये शम्पन होने वाले हैं क्योंकि माताल लक्षमी के अश्चिरवाश या आपशिवी के जोनकाल में आपके भागी का शब्षी बड़ा धन आपको मिले वाले हैं, और दोसों चाहे तो दोसों ये धना आपको आपकी कारक्षित्र में भी मिल सकता है, जो भी आप कार कर रहे हैं जिनमें आपको शपलता पिछले कैश में से नहीं मिल रहे थी, तो दोसों एक शाथ आपके शारी कारे बनने वाले हैं और जीवन का शब्षी बड़ा शपना आपको ये शमी सच होते हुए देखने वाले हैं, जे दोसों हम आपको बता दे कि पिछले शमी से आप जो भी धहरी रख रहे हैं, जो भ भी नए कारे की शुरुबात कर रहे हैं, नए जगह जा रहे हैं, या फिर दोसों नए लोगों शे मिल रहे हैं, अगर आपको कारियों में शिफलताय भी मिली हैं, तो दोसों आपको अपने वानिप पर श्रियम बना कर रखना होगा, एहंकार की भावनों आपको अपने मन क के अंदर बिल्कुल भी नहीं लाना है कि यह चीज़ आपको मिल चुका है जिह दोस्तों यह भी अगर आप करेंगे तो दोस्तों जो भी शुपल्दा आपको मिली है उनमें दोस्तों आपको नुक्षान हो शकता है इसलिए शावधनी ब्रतनी आपके लिए श्रब्शे जदा जो लोग पीछले कईश मिश्में से रोजगार की तलास में थे दोस्तों उन्हें मन चाहा रोजगार मिल सकता है जी दोस्तों और यह चीज़ में आपको विशेज बातों का ध्यानक नहीं होगा जिसे कि दोस्तों अगर आप कोई भी नया कार किये हैं तो दोस्तों आख मु और श्क्राइबरी आती हैं जब भी आप प्रशन होते हैं। दोस्रों इन बातों को आधैन रखना है कि जब भी स्वेव किसी के उपरां की मुंद कर भरोशा करते हैं..等 ritual आपको आने वहली स्ट्रियों में अपने कारियों में आपने। जो भी आपका माक्षद है उनमें अर्चने को दिखने को मिलती है इसलिए दोस्तों इन बातों को आपको ध्यार रखना अब आवश्यक है शादिशा दोस्तों हम आपशी को बिदा दी कि याश्मी आपके जो रुजगार है जो भी कारवार है वैपार के चितर में आप काफी तरक्की पाने वाले है शादिशा दोस्तों जो भी लोग विदेश के कारवार से जुड़े हैं दोस्तों उन्हें विदेश चे भी धनलाब होने की शमोहना दिख रही है यात्रा होने की भी शमोहना दिख रही है दोसों पिछले लंबेश में से जो भी लोग विदेश यात्रा कर रहे हैं और फिर यात्रा करने के लिए सोच रहे हैं दोस्व यश्में आपको मूगा मिल सकता है आपको कोई बड़ी अपरचुनटी मिल सकती है जिन से दोस्व आप शिब का मन कुछ रहेगा शाति साथ दोस्तों विदेशी कारबार से यो भी लोग जुड़े हैं उनको येशी में लाब होने के शमपुन दिख रही है शाति साथ दोस्तों हम आप शुप को विदा दें कि शमय और जो भी आपके यात्रा होगा बिल्कुल है वो दोस्तों वो शुख दायग होगा जिस कारी के लिए आप दोस्तों आई यात्रा करने वाले हैं वह कारे आपका शमय पर शमपुन होगा और यात्रा आपका बिल्कुल ही शुख दायग होगा इस बात का देन रखें आपको वहाँ शे विदेशी मुत्रक काफी लाब देने वाले ही जिया दोस्टों हम आप शुकू बतादें कि दोस्टों यश में आपके अंदर कुछ जाता केशे होंगे कि दोस्टों अंदर ही अंदर काम करते ही आपका दोस्तों यश्मे जो भी अंदर वाली काम है यानि कि दोस्तों जो भी आप गुप्त कारी रखे हैं जिने आपने किशी को भी तक नहीं बताए हैं तो दोस्तों आप शबी को बताए हैं कि आपका हुआ कारी यश्मे शफल होने वाले हैं या फिर आप मन ही मन कोई नएकार करने की सोच रहे हैं तो याश्य में आपका सोचने की शक्ति बढ़ने वाली है और आप कारियों की और अग्रिशर होंगे कि शुमत का आपको पूरा शाथ मिलने वाला है या दोसमें आपको रोजगार में बिल्कुल ही बिरिद्धी होने वाली है जिस कारी में आप हात लगाएंगे दोसमें याश्य में वो कारै आपका शांपन होने वाले हैं जो दोसों यह शुमिय हम आप शुव को बिदा दी कि जब भी आप अपने जुनकाल में कोई नए कारिकी डील करते हैं दोसों शांतिश आप इस बात को ध्यां में रखें कि दोसों कभी भी आपको ज़्यादा नहीं बोला है दोसों उशु उश पर ज़्यादा नहीं कहना है दोसों एक बात हमेशा याद रखेगा कि कभी भी अपने जुनकाल में बहकावे में आकर किसी के कहने पर दोसों आपको इभी कारी की शुरुवात बिल्कुल ही मत किजिएगा ये आपके लिए बहुत बड़ा नुक्षान दायक्ष में होगा जैसे कि दोसों अगर आपको क कहने पर कहीं पर investment करड़ेते हैं कहीं पर कहर्च कर देते हैं तो दोसम उर्फ जो कारे होगी होगा दोसवी आपकर नुक्षान धैगा होगा और आने वाले sea में आपको बचना होगा जितना आप महनत करते हैं दोस्तों पिछले कईश में शुतना आपको फल नहीं मिल रहा था लेकिन दोस्तों समय और गरहों के सती बदल गई है आपके कर्मों का फल आपको मिलने वाला है और दोस्तों यश में आप इन बातों का अगर ध्यान नहीं रखेंगे तो दोस्तों फिर से आपके जुनकाल में वही आर्थिक तंगी दोडने वाली है जो कि दोस्तों पिछले कईश में से चल रही है जो दोस्तों आप देख रहे थे कि पिछले कईश में आपके पास पेशे नहीं टिक रहे थे पिछले कई शमेशे आपके जुनकाल में आर्थिक तन्या ही चल रही थी पेश्चे की समस्या इस परकार बर गए थी कि दोस्तों घर के बहुत शारे जो वस्तु है जो दोस्तों उप्योगी वस्तु है उन्हें भी आप खरिद नहीं सकते थे जे दोस्तों तो आप देख सकते हैं कि किछ परकार की जीवन आप पिछले शमेशे गुजा रहे हैं और ये जुनकाल में अगर आपका शमेशे बहतर होता है तो दोस्तों किष्चे की बहकाव में आकर कारी बिल्कुल भी नहीं करना है इस बात का आप ध्यान रखें अगर दोसों आप थोड़ी श्रमे श्रमे के अंतिजार करेंगे तो दोसों आपका जो ध्वन है दोसों वो श्रही जगपर जाएगा और उनुमे भी आपको लाब मिलेगा तो दोसों यश्रमे गरों की सिति ऐसी दिख रही है कि कोई वेक्ति आपको ठगी कर शकता है इसलिए दोसों हम आपको यह बात बताए हैं कि किश्ची के भी शातेशी आप बहकाव में आकर कारमत कीजिगा जे दोसों दोसों यश्रमे जिस भी शेतर में आप हांत लगाने वाले हैं उस शेतर में आप तरकी मिलने वाले हैं गरों की सिति इतनी अच्छी है कि दोसों आपको शुपलताई मिलनी ही है लेकि दोसों इसका मतलब यह नहीं कि आप गर में शोजाएं अपने जिनकाल में कुछ ना करें दोस्तों एश्री भावन हैं आपको अपने अंदर बिल्कुल भी नहीं लाना हैं अगर गरहों की इस्तिति आपके लिए शुब है इश्वर का आशिरबाद आपके शाथ है इश्वर आपको कुछ दे रहा है तो दोस्तों आप उन्हें लेने के लिए भी तयार रहे हैं और अपने कारियों में जितोर मेहनत कीजिए जिससे कि पिछले का इश्मे करें वे अब उश्री परकार मेहनत करने का आपको शमय आ गया है क्योंकि एश्मेगरं की इस्तिती गिनुशार जुगरं का शयम है दोस्तों उनमें आपको बहुत इलाब मिलने वाले हैं आप शफलताओं को पराप्त करेंगी लेकिन अब हाथ पर हाथ घर कर बेट जाएंग इश्वर का शिर्वाद हमारे शाथ है तो अब हमें किशवाद का टेंशन किशबाद की चिनता और घर में हाथ पर पर वे साथ दर्ध मरें, तो दोस्तों इंशे भी आपको कारियों में नुक्षान हो शकता है, आपके भाग में जो भी मोके हैं, जो भी फल हैं। उन्चीत रह सकते हैं. श्यवर का शुर्माद भी आपको नहीं मिलने वाला है। दोस्तों इश्वर उने के शात रहते हैं जो लोग महनत करते हैं इश्वर दोस्तों शाक्षात नहीं कारी करते लेकिन दोस्तों इश्वर आपको हमेशा उन कारियों के और अगर्शर करता है जो कारी आपके लिए शही है जिया दोस्तों इसलिए दोस्तों अगर आपको इश् शिर्वाध इश्वर के शंकेत मिलें किछी भी परगार के कारे हों आपको उनमें इस पल्ता मिलीगी बस आपको मलं अगर कार करना दोस्तों यश्मे आपका भागे जो है इनके वजश्य कर्वों के स्थिति में आपका शूरी गरह बिल्कुल ही मजबूत होने वाले हैं और बुद्ध भी और शुक्र भी आपके लिए अच्छी स्थिति में हैं जिनके कारण दोस्तों यश्मे आपको विशेश धलाब मिलने वाले हैं तीन च्छेत्रों में आपको विश्मे सबसे ज़्यदा धन मिलने वाले हैं पहला च्छेत्र है दोस्तों आपके वैपार का च्छेत्र जियां दोस्तों और दूसरा च्छेत्र है दोस्तों लोटरी का चेत्र अगर दोस्तों आप लोटरी खेलते हैं तो दोस्तों ह कर रही है कि आपको यश में सबसे बड़ी और महंगी शंपती हाथ लगने वाली है जी है दोस्तों आपको रोजगार कारुबार में भी अगर आपको यशा इन्वेश के से मानली जो दोसों कोई शेर मार्केट में आपने पेशे लगाये थे तो दोस्तों यश में आपका पेशा चोगनी दूना आपको तरक्की देने वाले हैं यानि कि दोस्तों कई गुने में आपको पेशा मिलने वाले हैं जिन से आप शिवी का अर्थिक सती पूरी तरह शे बदल जाएगा और इतना धन आपको मिलने वाले हैं उस पेशे से जो आपने इन्वेश किये हैं पारवार में जो भी कारे करते हैं दोस्तों उनमें भी आपको लाब मिलने वाले हैं शंकेत एशे बन रहे हैं कि दोस्तों यश में आपको धरलाब होनाता है बश आप लोगों के शाथ गुल मिल कर रहें लेकिन शावधान भी रहें इस बात का आप ध्यान रखें दोस्तों अगर आप कोई भी गलत्ती करेंगे अपने हाथों से दोस्तों आप शिवी को बता दे कि आपका कारे बिल्कुल ही अशुफल हो जाएगा आप शिवी को बता दें तो दोस्तों जो भी लोग पिछले कईश में से कॉंपेटिशन की त्यारी कर रहे हैं नोकरी लेने का पर्याश कर रहे हैं तो दोस्तों याश्य में आप शिवी का वह पर्याश शफल होगा और किशी भी प्राइबिट कंपनी में आपको जोनिंग लेटर भी आशकता है दोस्तों जो भी लोग पिछले कईश में से उनको शबलता हाथ लग सेकती है उनको रोजगार मिलना निस्चित है जी दोस्तों परंतु आपको अपना कोशिच जाले रखनी है अपने मेहनत को बरकरा रखना है दोस्तों एशे नहीं कि आप अपने कारियों को छोड़ दे इस तरी हो या फिर प्रूस दोस्तों सभी जातकों को यश में बहुत ही बड़ी अच्छी मन चाही नोकरी मिलने वाली है जी दोस्तों प्राइबेट कंपनी में भी अगर आप कारी करना चाहते थे या फिर सरकारी में कारी करना चाहते थे तो दोस्तों यश में आपके लिए नई शंभाने बनेंगी जिन में आपको कारी मिलेगा जे दोस्तों बेरोजगारों को यश में रोजगार मिलने वाला है और इस रासे के सभी जातक हमेशा अपने जुनकाल में करमज़िल इंसान है करमों को लेकर कभी भी जुकते नहीं है इसलिए दोस्तों यश में आपको करमों का शाथ मिलने वाले हैं भागी का पूरा शाथ मि लोग जहता है तो दोसों आप शृबी को बता दें कि वहां पेशाब आपको मिलने वाले हैं शादिशा दोस्तों हम आप सुब्राइम की वायपार में, कारोबार में, अगर आप किसी चीज की सुरुवात करना चाते हैं तो दोस्तों आपको ध्यान रखें कि दोसों सभी के आगजात को ध्यान से देख लिजेगा, अगर आप किशी प्रौप्ति के खरदारी कर रहे हैं, तो दोसों उनका आगे बीची देख लेजेगा, शबी के आगजात, वरना दोसों यश में आप किसी भी पच्छड़ी में परशकते हैं, शमी आपके लिए बहुत पेशा रुपया उधार नहीं देना है अगर दोस्वे उशा कार्याप करते हैं तो दोस्थों द्यान रखिएगा कि घर आई मातल लक्शमी आपसे रूट जाएगी और दोस्वे आपके जुनकाल में बहुत शारी शंकर्ष मेशमिशाएं पेश्य को लेकर आने वाली है तो दोस्तों इस बात का ध्यनक्यां की पेश्य अगर आप उधार दे रहे हैं तो दोस्तों सुरियास्त के बाद आप किश्य को भून कर भी ना दे जी है दोस्तों शारीशा दोस्वों, हम आप شrik उपदात कि माताङल लक्ष्मी को पर्शनर करने के लिए यशिमे, आपको कर्ण्याओं को बहुजन करना चाहिए, कर्ण्याओं को कुश रुप्यों का दान करना चाहिए, बच्चों को यशिमे, आपको बिल्कुल ही प्रेम भावशे वैवार चाहिए। इसे धराइ माता लक्षमी आप से प्रशन ही रहती है और जीवन काल में आपको हमेशा ख़ुशी ही खुशी देती है। इसलिए अले आप को उ स्थिरिक आहिए घे बीजान को शुरु करना आयए। शुरू करते आए से इसलों हम स्टू को कश्ट रहने लगता है क्योंकि दोस्तों उन्होंने अपने माता-पिता को ही कश्ट दिया है इसलिए उनके जो इश्टिक देव हैं वहीं उनसे नराज हो जाते हैं याना कि दोस्तों भगवान भूलिना इसलिए यश्व में आपको अपने भागी का पूरा शाथ मिल रहा है तो दोस्तों इन बातों का ध्यान रखें कि अपने माता-पिता की शाथ उतना ही अच्छा वैवार जैसे कि दोस्तों आपके भावनाएं हैं जे दोस्तों किसी भी छेतर में आप कारी कर रहे हैं तो दोस्तों माता-पिता का आग्या जरूरी लें माता-पिता से दोस्तों का पुज़ा पार, करने से पहले जरूबी पुछेगा, दुनतों यश्मी आपके घर में तीन देबड़ी देवता आने वाले हैं, और आये वें, तो दुनतों यश्मी आपको भगवान का पूझा पार्ट करना चाहिए, दुनतों इन शेपको लाब मिलने वाला है, जिया दुन अगर आप इश्म पूजा पाढ़ करेंगे भक्ति महीं क्या तो इश्मूर दोसे répondre करेंगे तो इश्मे आने वाले 10 दुनो के ने इदेर आपको क्या करना है अपने घर में दोसे नहा दो कर इश्मूर का अश्मरन करना है दोस्तों भक्ती गाने आपको शुना है इनसे दोस्तों आपके जुनकाल में श्रकारत्मक विचार आपके मन में आएंगे बहुत शारी कारे इनसे आपके सफल हो जाएंगे दोस्तों आपको अपने जुनकाल में इन बातों के दान रखना है शादे साथ दोस्तों एहिंकार की भावना आपको बिल्कुल भी नहीं नहीं लाने है, शम मे कुछ ना कुछ बहस्षा करना चाहिए, जिसे कि गर्मी के मोशम हैं, पक्चियों के लिए आपको अपने च्छत पर पानी का और कुछ दाने का बहस्ता करना चाहिए दोस्वों अगर कोई भी प्रक्षी आपके घर पर आकर उसे पानी को उसे दाने को चुकता है तो दोस्वों यकीन मानिए इश्वर आप शी परिशन रहते हैं और इश्वर का शाय आपके घर में हमेशा रहता है जे दोस्वों और भूल कर भी आपको इश्वर के बनाई है तो दोस्वों आप उन्हें कुछ जरूर ही खिला के भेज़ेगा तो यूहीं आप उन्हें मार कर द्वार से मत भेज़ेगा क्यों दोस्वों यह भी माताल लक्षमी का एक परम शंकेत है अगर आपके द्वार पर गायाई है तो दोस्वों माताल लक्षमी का दोस्वों चर किशमत को ही ठोकर मार रहे हैं दोस्तों इस बात को आप अभी ही अपने दिमाग में बैठा लिजिएगा इसलिए दोस्तों आपको इन बातों के ध्यान रखना है कुछ ना कुछ जरूर ही उन्हें खिलाना है शादिससतों अपने घर में बेवज़ा अपने बच्चों को आप बगवान में जिहां दोस्तों आप शुगू विदादे कि बच्चे में भगवान का वाश होता है और दोस्तों ये बात प्राचिन काल से ही प्रचलित आ रहे हैं अगर आप एशा करते हैं तो भगवान भी आपसे रूष्ट हो जाता है तो अगर आपके घर में बच्चे हैं तो दोस्वों आप बहुती बड़े भागिशाली इंशान है। भगवान ने आपको बच्चे दी हैं तो दोस्वों इस बात के दहन रखें। और बच्चों को दोस्वों बिल्कुल ही आपको इश्ट रखें। चाहे आपको थोड़े शीत कश्ट हो जाए, लेगिन आपको बच्चे को रोने बिलकुल मी नहीं तरना है इसे दोस्वों जूनकाल में बहुत शरी परिशानाया थी इसलिए इस बात के इधन रखें और दोस्वों अगर आपकी जूनकाल में कभी कबार आपने इश्षी के लतिकी है तो दोसों उनके लिए आपको अपने इष्ठदेव को प्रिशन करना है और इष्डी लिए आपको शेवलिंग प्रकाथ दूद और ऊर्पित करना है और तो इष्डी जो भी आ जुनकाल में छोटे मोटे परिशानियां हैं जो के दोस्व अंजानेशी हुए हैं दोस्व इस चवी परिशानिया श्माप्त हो जाएंगी और शाद शाद दोस्व घर में अर्चने लगतार आरहे हैं ग्रीक लेश हो रहे हैं तो दोस्व आपको जो भी किन्नर हैं उनको हरे जो भी लाब की मोगे हैं वह आपके शामने आएंगे और दोस्तों सारे उन्हेंं चीज़ों में आपको शपलता की प्रयाप्ति हुए जिन में दोस्टों आप प्रयास करते हैं जिनकाल में बहुत शारीशी शमया हैं जिनका शमधान आप कभी-कभी नहीं कर पाते हैं तो दोस्तों इसके लिए आपको कुछ करना नहीं है दोस्तों नहादोकर आपको शुभा के श्रमे तीन से पांच के बीच इश्वर का श्मन करना है दोस्तों ये श्रमे इश्वर के शाथ जुड़िने का श्रमे होता है दोस्तों ये श्रमे आप इश्वर स शाक्षात दर्चन भी पाशकते हैं यसमी आपको नहा दोकर और यसमी इश्वर का श्मन करना है आर आक मूंत कर जो भी आपकी इस देव है उन्हों से पूछना है आपकी जो भी गलती है उन्हें चमा मंगना है दोस्तों यकीन मानिए आपको बहुत शारी श्रकार्त में वह वहajuी comment आता है कि शत्रुओं हमको प्रिशान करते ही तो दोस्वों आज की जिवनकाल में शत्रों शभी लोग को प्रिशान करते ही शत्रों से मुक्ति पाने के लिए दोस्वों आपको हनुमान जी के पास जाना हो डूस आपको उलाईस से दाना अरिपित करना एं साध़्िसाद महावली हनुमान चीजी प्राथना करना कि हे शंकक्ट मोचन कष्टों करने वाली हे महावली हनुमान अब आप हमारे जुनकाल की रख्चा किजी हम उपने जुनकाल में बहुत ही परिशान हो चुके हैं बहुत ही शंकट समिशा उसके घिर चुके हैं दुश्मन हमें आगे बढ़ने निदर आए जो भी आपके मन की चाहें हैं दोस्तों आप उने सब कुछ कह दिजीगा पर दोस्तों इस सर्दा के शाथ हरे उपायों को किजीगा दोस्तों इन शी आपके जुनकाल में शारे उपायों का लाव आपको प्राप्त होगा दोस्तों अगर आप अपने मन में कोई भी चलो आप फिर कोई भी शंदे रखते हैं तो दोस्तों ध्या पास आपको हमेशा इश्वर के उपर रखना है और शबी उपायों को करना है आपको धनलाब जरूर होगा दोस्तों उमीद करते हैं कि आज शंपूर वीडियो आप शबी को बहुत ही अच्छा लगा होगा आपको इंसमें बहुत कुछ शिखने को मिला हुआ और जो भी बात ह कि आपको शच लगा है या फिर जूट लगा है दोस्तों बिल्कुल या आप कमेंट कीजिएगा बेज़ेचक इन से हमें भी जानने को मिलती है कि हमारे बनाए वीडियो से लोगों की शायत हो रही है मदद हो रही है इंसे दोस्तों हमारे भी कर्मों की घड़े बरेंगे त आप चनल पर नई हैं तो दोस्टों को शब्स्क्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलएगा। यां दोस्टों जुड़ जेए आप इस चैनल से आपके राषिक के लाकोऑ लोग इस चैनल से जुड़े हैं तो दोस्टों जुड़ना बेडां भी न मुलें शातवी बेल को भी प्रेश कर दें दन्यवाद आप शिवी का दिन शुब हो मंगल मैं हो